Hello everyone, I hope you all are doing well and welcome back to my YouTube channel Jha Study Classes. आज की वीडियो में question number seven to question number thirteen देखेंगे and the chapter is profit और loss prior to and after incorporation. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन से। इससे पहले अगर आप लोगों ने इस चैप्टर को नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ एक बार बुक जो है ना इस चैप्टर के उसको अच्छे से पढ़ लेना और इस चैप्टर के स्टार्टिंग वाले वीडियो देख लेना। मैं आपको बार बार कहती हूँ कि कोई भी चैप्टर जब मैं स्टार्ट करती हूँ तो उससे उस चैप्टर से रिलेटेड जो भी टर्म्स है, जो भी इंपॉर्टेंट रूल वगैरह है, वो सब कुछ मैं उस चैप्टर के स्टार्टिंग वाले वीडियो में बता देती हूँ। तो प्लीज़ उसे देख लेना ताकि आपको पता रहे कि कैसे हाँ क्वेश्चन बनाना है, कौन से रूल फॉलो होते हैं। ठीक है, क्योंकि अगर मैं बार बार सभी वीडियोज़ में अगर रूल एक्सप्लेन करने लगूँ तो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा होते हैं, तो फिर वीडियो जो है बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा उस चीज़ को कवर करने में। ठीक है, इसलिए मैं एक बार एक्सप्लेन कर देती हूँ। वो चीज़ अगर आप अच्छे से देख लिए ना तो फिर आप कोई भी सोल्यूशन ईजिली समझ पाओगे कि हाँ ये क्यों बना है। और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि बुक पढ़ लो। जब आप चैप्टर पढ़ोगे उसके बाद अगर प्रैक्टिकल प्रॉब्लम बनाते हो तो आप इजीली समझ जाओगे कि क्या रूल है और कोई भी चीज़ अगर वर्किंग कर रहे हैं तो वो क्यों कर रहे हैं। तो सो आई होप आप समझ रहे हो कि मैं क्या कहना चाहती हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन से। सिक्स तक हमने ऑलरेडी देख रखा है। क्वेश्चन इसमें क्या है कि unit cost of sale and variable expenses. यहाँ पे अब क्या है, कुछ और भी चीज़ें इसके अंदर आएगी जो चीज़ें हमें देखना है। तो मुकेश लिमिटेड जो है वो इनकॉर्पोरेटेड हो रहा है थर्टीन जून को 2019 को, परचेज कर रहा है बिजनेस कितने से, फर्स्ट जनवरी 2019 को। और फाइनेंशियल ईयर जो ख़त्म हो रहा है वो इसमें कह रहा है कि जो अकाउंट है वो जो इसका क्लोज हो रहा है वो थर्टी फर्स्ट दिसंबर को हो रहा है। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग बनाने तो आपको पता है कि जब वो बिजनेस परचेज करता है तब से लेके जब तक उसका रजिस्ट्रेशन उसका Incorporation नहीं हुआ है तब तक वो क्या रहेगा, प्रायर पीरियड होगा, यानी कि प्री Incorporation पीरियड हो गया। और जब उसको सर्टिफिकेट मिल जा रहा है यानी जब वो इनकॉर्पोरेटेड हो जा रहा है तब वो क्या हो जा रहा है, वो आफ्टर Incorporation पीरियड होता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप टाइम रेशियो निकालते हो। सेल्स रेशियो तो जो सेल होता है या टर्नओवर आप बोलते हो उस तरीके का होता है ना। बाकी एक्सपेंसेस जो जिस तरीके से हमें बांटना होता है, आप चार्ट देखोगे चैप्टर में वो दिया हुआ है कि किस एक्सपेंसेस को कैसे हमें बांटना है। आपको वही स्टेटमेंट दिखाना है। चलिए इसका सोल्यूशन देखते हैं। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर सेवन का सोल्यूशन। सबसे पहले आप टाइम रेशियो निकाल लोगे तो प्री Incorporation पीरियड यानी कि फर्स्ट जनवरी से लेके थर्टीन जून तक कितना हो रहा है, सिक्स मंथ, और post Incorporation यानी फर्स्ट जुलाई से थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक कितना हो जाएगा, सिक्स मंथ, यानी time ratio one is to one का हो गया। और सेल रेशियो कितना हो जाएगा, one lakh twenty thousand is to one lakh eighty thousand. देखिए सेल रेशियो का भी मैंने आपको अच्छे से बता दिया था कि होता क्या है ना कि जो भी चीज़ें हैं, ठीक है, जैसे कि सेल क्या होता है कि क्वेश्चन में ऐसे होता है कि टोटल टर्नओवर यानी टोटल सेल पूरे साल का जो है कुछ अमाउंट दे देता है और कहता है कि प्री Incorporation यानी उससे पहले तक का इतना सेल हुआ है। तो आप खुद समझो टोटल गिवन है, प्री का दिया हुआ है, तो अगर टोटल में से प्री को लेस करोगे तो post का तो अमाउंट पता चल ही जाएगा, है ना। तो ऐसे सेल दोनों निकालते हैं प्री और post का। उसके बाद जो उसका रेशियो निकाल लेते हैं। और स्टेटमेंट जो आपको बनाना है उसका फॉर्मेट तो आपको पता ही है कि कैसे बनता है। एक बार मैं फिर से आपको बता दूं।
देखिए इसमें होता क्या है कि लिखते हैं आप statement showing pre and post incorporation profit for the year ending जो रहता है वो लिखते हैं। उसके बाद कॉलम आप कैसे बनाते हो, पार्टिकुलर, टोटल अमाउंट, रेशियो यानी कि बेसिस ऑफ एलोकेशन क्या है, और उसके बाद प्रॉफिट प्रायर टू Incorporation और प्रॉफिट आफ्टर Incorporation, ठीक है। तो ये हुआ हमारा। और आपको पता है कि कुछ एक्सपेंसेस ऐसे हैं जिसको टाइम रेशियो पे बांटते हैं, कुछ ऐसे हैं जिसको सेल रेशियो पे, और कुछ ऐसे होते हैं जिसको सिर्फ pre में हमें लिखना होता है, और कुछ एक्सपेंसेस ऐसे होते हैं जिसे हमें सिर्फ post Incorporation में लिखना होता है। उसके बाद टोटल रेवेन्यू हो गया, टोटल एक्सपेंसेस हो गया, दोनों को लेस करते हैं तो हमारा टोटल प्रॉफिट या लॉस जो भी आता है वो हमें पता चलता है। तो ये सेवन नंबर था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन नंबर एट में जो है Singh Bros Private Limited incorporated हो रहा है वहीं थर्टीन जून को टू थाउजेंड एंड नाइनटीन में। बिजनेस का एक्वायर कर रहा है कमल लाल का फर्स्ट जनवरी से। बैलेंस शीट जो है वो क्लोज्ड हो रहा है किस टाइम में होता है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, ठीक है, यानी कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर को इसका क्लोज्ड होता है। बाकी सब कुछ दिया है, ग्रॉस प्रॉफिट दिया है, सेल पूरे ईयर का जो है वो दिया हुआ है ट्वेल्व लाख, जिसमें से five lakh and forty thousand कह रहा है कि क्या है फर्स्ट सिक्स मंथ का। तो निश्चित है कि अब लास्ट सिक्स मंथ यानी फर्स्ट सिक्स यानी कि pre वाला पीरियड का गिवन है, टोटल गिवन है, तो ट्वेल्व लाख में से जब लेस कर दोगे फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड तो वो post Incorporation का निकल जाएगा सेल, है कि नहीं। बाकी सब कुछ है। चलिए आपको वही स्टेटमेंट बनाना है, चलिए इसका सोल्यूशन देख लेते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर एट है, वही टाइम रेशियो, सेल रेशियो और उसके बाद जो भी चीज़ें दी है उसको आपको बांटना है, जो भी बेसिस होगा। और रहा एडवर्टाइजिंग के बारे में, तो यहाँ पे देखिए एडवर्टाइजिंग के बारे में ये बताया गया है कि पर मंथ कितना लगेगा, वन थाउजेंड। तो टोटल ट्वेल्व मंथ है तो क्या हो जाएगा, सिक्स थाउजेंड हो जाएगा pre में और सिक्स थाउजेंड हो जाएगा post में। मैंने ये आपको पहले भी बताया था प्रीवियस वीडियो में, जब इससे पहले वाले क्वेश्चन आप देख रहे थे, क्वेश्चन नंबर सिक्स तक जब हमने देखा था, तो मैंने आपको बताया था कि क्या होता है कि वो जो चार्ट गिवन है कि कुछ चीज़ों को क्या करनी है, टाइम रेशियो में बांटना है, कुछ को सेल्स रेशियो में, कुछ को सिर्फ pre में डालते हैं और कुछ को post में, है ना, वो चार्ट गिवन है। लेकिन आपको ये याद रखना है कि जब क्वेश्चन में ये दे दे कि नहीं कोई चीज़ दे दे और कहे कि इसको आप इस रेशियो में बांटिए, तो बुक में चाहे जो दिया है उस पर नहीं, आपको क्वेश्चन में जो दिया होता है उस तरीके से आपको उस चीज़ को बांटना है, ठीक है। तो आप समझिए इसको। चलिए नेक्स्ट देखते हैं नाइन नंबर। नाइन में कंपनी है जो कि इनकॉर्पोरेटेड हो रहा है फर्स्ट मई 2019 को। बिजनेस किसका ले रहा है, एक्स वाई जेड का, और कब ले रहा है बिजनेस, कब ले रहा है, फर्स्ट जनवरी को ले रहा है, ठीक है। तो फर्स्ट जनवरी से फर्स्ट मई तक क्या हो जाएगा आपका pre पीरियड हो जाएगा, और उसके बाद जो है फर्स्ट मई से जो है उसके बाद क्या हो जाएगा, ये आफ्टर Incorporation पीरियड हो जाएगा। बाकी टोटल टर्नओवर वगैरह सब कुछ दिया है। अब आपको वही स्टेटमेंट बनाना है। चलिए इसका सोल्यूशन देखते हैं।
तो ये क्वेश्चन नंबर नाइन है। टाइम रेशियो निकालोगे, उसके बाद सेल रेशियो। तो time ratio pre incorporation period and जो post Incorporation पीरियड होता है उसका, और सेल रेशियो जो जितना सेल हुआ है प्री में कितना हुआ और post में कितना हुआ उसका रेशियो निकालोगे। उसके बाद स्टेटमेंट का फॉर्मेट बनाओगे, ठीक है। ये फॉर्मेट हो गया हमारा, पार्टिकुलर टोटल अमाउंट रेशियो और profit prior to incorporation, profit after incorporation. उसके बाद वन बाय वन करके जो भी चीज़ें हैं, पहले रेवेन्यू को लिखते हैं, यानी कि जो ग्रॉस प्रॉफिट होती है सेल पे वो बढ़ता है। उसके बाद जो एक्सपेंसेस है टोटल उस चीज़ को लिखते हैं। अब आपके पास टोटल इनकम है, टोटल एक्सपेंसेज है, उसको जब लेस करोगे तो आपका नेट प्रॉफिट निकल के आएगा। तो ये हमारा नाइन नंबर है। और कुछ एक्सपेंसेस आपको पता है कि सिर्फ क्या लिखते हैं, post में लिखते हैं। बहुत ही ईजी है ये चैप्टर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question number ten. Question number ten में जो है ए लिमिटेड इनकॉर्पोरेटेड हो रहा है फर्स्ट मई टू थाउजेंड नाइनटीन को, परचेज कर रहा है बिजनेस एक्स कंपनी लिमिटेड का, है ना, फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड नाइनटीन को। अब ये फिगर यहाँ पे अवेलेबल है, जो भी एक्सपेंसेस वगैरह है। उसके बाद जो है टोटल सेल कह रहा है नीचे में गिवन है कि फाइव लाख है, जिसमें से कि sale one lakh and fifty thousand क्या है फर्स्ट जनवरी से फर्स्ट मई तक है, यानी प्री का है। और जो सेल है यानी कि थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड बचा ना, फाइव लाख में से वन लाख फिफ्टी प्री का हो गया तो थ्री फिफ्टी बचा, तो वो क्या है कि रिमेनिंग पीरियड यानी post का है। अब आपको वही क्या करना है, स्टेटमेंट बनाना है, प्रॉफिट प्रायर टू Incorporation और आफ्टर Incorporation निकालना है। तो ये रहा टेन नंबर। बिल्कुल सब क्वेश्चन सेम ही है। करना क्या है आपको, time ratio and sale ratio निकालना है। उसके बाद आपको स्टेटमेंट बनाना है, जिसमें पहले जो ग्रॉस प्रॉफिट है उसको आप सेल रेशियो पे बांटते हो। उसके बाद वन बाय वन करके सारे एक्सपेंसेस को लिखना स्टार्ट करोगे। अब आपके पास टोटल एक्सपेंसेस हो जाएगा और टोटल रेवेन्यू हो गया। अब करना क्या है आपको, दोनों को लेस करना है, तो फिर आपका जो अमाउंट है नेट प्रॉफिट वो निकल के आएगा। ये क्वेश्चन नंबर टेन था। अब देखते हैं question number eleven. Question number eleven में देखिए एक कंपनी है जो कि क्या हो रहा है, इनकॉर्पोरेटेड हो रहा है फर्स्ट मई को, बिजनेस ले रहा है सोल ट्रेडर का फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड नाइनटीन को। अब अकाउंट जो कंपनी का क्लोज होता है वो कब हो रहा है, थर्टी सितंबर को फर्स्ट टाइम हुआ था टू थाउजेंड नाइनटीन को। और डिस्क्लोजिंग अब यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट गिवन है एट्टी फोर थाउजेंड, बाकी इस्टेब्लिशमेंट एक्सपेंसेज है, डायरेक्टर फीस है, है ना, प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेज है जो कि रिटर्न ऑफ, बाकी सब कुछ है। अब देखिए रेंट के बारे में ये कह रहा है कि जून तक कितना रहेगा, वन हंड्रेड फिफ्टी पर मंथ, ठीक है, यानी पर महीना जो है वो वन हंड्रेड फिफ्टी रुपये लगेगा जून तक, लेकिन उसके बाद जो है वो इंक्रीज होके कितना हो जाएगा, Three hundred and seventy five per month, यानी जून के बाद वाले महीने से रेंट जो है हमारा वो थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव लगेगा। अब डायरेक्टर फ़ी जो है उसमें मैनेजर का सैलरी सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी है पर मंथ, जो कि अपॉइंट हो जा रहा है। अब क्या डायरेक्टर जब वो Incorporation हो रहा है कंपनी का, आपको स्टेटमेंट दिखाना है pre and post का जो प्रॉफिट होगा, नेट सेल जो है वो भी नीचे में दिया हुआ है। और उसके नीचे में ये कहा है कि जो एवरेज होगा ना फर्स्ट फोर मंथ का, यानी कि प्री पीरियड का, वो क्या है कि half of the remaining period है। तो इस चीज़ को मैं बता देती हूँ। वैसे आपने ऐसे क्वेश्चन और देखा था जिसमें सेल रेशियो कैसे निकालना है, चलिए इसका सोल्यूशन देखते हैं। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर इलेवन। सबसे पहले क्या करना है आपको, टाइम रेशियो निकालना है। तो फोर मंथ एंड फाइव मंथ हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे दे रहा है ना कि जब वो खरीद रहा है फर्स्ट जनवरी को, है ना, और उसका इनकॉर्पोरेटेड हो रहा है फर्स्ट मई को, और पहली बार बुक वो कब क्लोज कर ले रहा है, थर्टी सितंबर को। तो फर्स्ट जनवरी से थर्टी अप्रैल तक जो है वो प्री का पीरियड हो गया, और post का जो है फर्स्ट मई से थर्टीन सितंबर तक जो है वो हो जाएगा। तो ये टाइम रेशियो हो गया। Sale ratio two by five, तो ये टू बाई फाइव आया कैसे, वही यहाँ पे है टू इस टू फाइव है ना सेल रेशियो, तो वो कैसे आया। तो मान लीजिए कि आफ्टर Incorporation जो है पर मंथ सेल वन यूनिट हो रहा है, ठीक है। तो टोटल फाइव मंथ का कितना होगा, क्योंकि post जो है यानी आफ्टर Incorporation मंथ कितना है फाइव, तो आपने फाइव से मल्टीप्लाई किया तो आपका आफ्टर वाला निकल गया। अब प्री वाला आपको निकालना है, तो जब आफ्टर में पर मंथ जो है वन यूनिट कर रहा है और क्वेश्चन में कह रहा है कि प्री वाले फर्स्ट फोर मंथ यानी जो प्री पीरियड है Incorporation में, उसमें हाफ हो रहा है किस चीज़ का, आफ्टर वाले का। तो बाद में यानी Incorporation के बाद में अगर वन हो रहा है तो क्या है कि पहले कितना होगा Incorporation से पहले पर मंथ कितना होगा, वन बाई टू होगा ना, यानी हाफ होगा। तो अब टोटल मंथ कितने हैं प्री के फोर, तो वन बाई टू को फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका टू आएगा। तो वही सेल रेशियो आपका टू इस टू फाइव हो गया, टाइम रेशियो हो गया आपके पास। अब आपको वही बनाना है स्टेटमेंट जिसमें आप कॉलम बनाओगे पार्टिकुलर टोटल अमाउंट का, फिर ratio profit prior to Incorporation and profit after Incorporation. ये लिखने के बाद अब वन बाय वन करके आपको क्या करना है, बनाना है। पहले रेवेन्यू यानी कि जो ग्रॉस प्रॉफिट है उसको, और उसके बाद वन बाय वन करके सारे एक्सपेंसेस है उसको लिखोगे तो टोटल एक्सपेंसेस भी आपके पास, टोटल रेवेन्यू है, दोनों को लेस कीजिए तो आपका नेट प्रॉफिट निकल के आएगा। और इसमें दो चीज़ें आपको देखनी है, पहले ये है रेंट के बारे में और जो सैलरी है मैनेजर की उसके बारे में देखते हैं। एक तो सबसे पहले ये जो डायरेक्टर की फ़ीस है, तो यहाँ पे क्या है कि फिफ्टीन हंड्रेड पर मंथ है। तो डायरेक्टर जो है वो कब बन रहा है, तो जब वो कंपनी वो जो है ना जो इनकॉर्पोरेटेड हो जा रहा है उसके बाद वो पर्सन जो है डायरेक्टर बन जा रहा है, तो उसको पर मंथ फिफ्टीन हंड्रेड मिलने वाला है। तो फाइव से मल्टीप्लाई कर दोगे क्योंकि आफ्टर Incorporation फाइव मंथ है तो आपका सेवेंटी फाइव हंड्रेड हो जाएगा। और मैनेजर की सैलरी, वही मैनेजर जो है Incorporation के बाद डायरेक्टर बन जा रहा है, तो उससे पहले वो मैनेजर रह रहा है, ठीक है, क्योंकि पहले तो वो कंपनी नहीं है, पहले तो वो नॉर्मल जो है वो सोल ट्रेडर है, उसको बाद में कोई और खरीद रहा है जो कि अब उसको कंपनी में क्या कर रहा है, कन्वर्ट कर रहा है, ठीक है। तो जब कंपनी बना तब वो डायरेक्टर बन गया, तो पाँच मंथ हुआ ना आफ्टर Incorporation का, तो फाइव से मल्टीप्लाई किया। और पहले वो मैनेजर था, तो मैनेजर सैलरी जो है वो सेवन हंड्रेड फिफ्टी है पर मंथ, तो पहले pre वाला पीरियड कितना है, फोर हुआ ना, तो फोर से आपने मल्टीप्लाई किया। रही बात रेंट का, तो रेंट का देखिए क्या कह रहा है कि जून तक जो है वो कह रहा है कि डेढ़ सौ रुपया रहना है। तो pre का पीरियड जो फोर हो रहा है, फोर मंथ, फरवरी ये जो है ना हमारा फोर मंथ जो हुआ वो pre का हो गया, यानी कि one hundred fifty into four करोगे तो आपका pre वाले पीरियड में वो रेंट आ जाएगा। अब देखिए post वाला क्या होगा, तो post में जो है दो मंथ जा रहा है, ठीक है, क्योंकि वो डेढ़ सौ रुपये जून तक ले रहा है, ठीक है, तो दो मंथ जा रहा है ना इधर भी post वाले में भी वो मंथ, तो उसको आप डेढ़ सौ इंटू टू करोगे और उसके बाद जो है ना थ्री मंथ और बचे हुए हैं, उसको कह रहा है कि बाद में उसके बाद थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव हो गया, इंटू कर दोगे तो वो आपका निकल जाएगा, ठीक है, ये post का निकल जाएगा, ओवरऑल टोटल रेंट जो है वो इतना आएगा। अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं question number twelve. Question number twelve जो है अक्षय लिमिटेड इनकॉर्पोरेटेड हो रहा है फर्स्ट फरवरी को, ठीक है, उसमें आप कर लोगे। उसके बाद वो रिसिप्ट कर रहा है सर्टिफिकेट कब, फर्स्ट मार्च से। अब वो कंपनी जो है दीप शिखा एंटरप्राइजेस, वो इफेक्ट में फर्स्ट नवंबर 2018 से है। अब इस फिगर को देखते हुए आपको बनाना है, सेल गिवन है, उसमें pre का कितना है, post का कितना है, सब कुछ है। अब चलिए देखते हैं कैसे बनाना है इसको। और जो इन्फॉर्मेशन जैसे बैड डेब्ट्स वगैरह से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दिया है ना, तो उस तरीके से उसको ध्यान से पढ़िए, क्योंकि उस टाइम में आपका वो चार्ट फॉलो नहीं होगा कि किस रेशियो में बांटना है। और क्वेश्चन में दे दिया है कि नहीं इस तरीके से बांटिए, तो फिर वहाँ पे वो रूल अप्लाई होता है। तो ये रहा ट्वेल्व नंबर का solution. Time ratio sale ratio निकालेंगे, उसके बाद आप लिखना स्टार्ट करोगे ये स्टेटमेंट का। Pre and post incorporation period का टाइम रेशियो निकल जाएगा, सेल रेशियो, उसके बाद स्टेटमेंट बनाओगे, पहले ग्रॉस प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करोगे, फिर वन बाय वन करके सभी एक्सपेंसेस को। नेक्स्ट, और यहाँ पे आप देखो बैड डेब्ट्स से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन ये गिवन था कि 500 pre का है, ठीक है, तो बाकी 1500 टोटल है, 500 pre का है, तो post का कितना हो जाएगा 1000। और जो इंटरेस्ट टू वेंडर है ना, उसके बारे में आप देखो कि इंटरेस्ट टू वेंडर कब तक है, फर्स्ट मई तक है। तो प्री Incorporation पीरियड कब से है, फर्स्ट नवंबर से ट्वेंटी एट फरवरी तक है, यानी फोर मंथ हुआ। और post Incorporation कितना हुआ, फर्स्ट मार्च से थर्टीन अप्रैल तक, यानी कि ये क्योंकि ये मई तक की बात किया जा रहा है, इंटरेस्ट वेंडर जो है मई तक का है, तो जिसमें pre का फोर मंथ हो गया और post का टू मंथ हो गया, ठीक। तो अब देखिए जो है उसका अमाउंट सिक्स थाउजेंड है ना, उसको डिवाइड करेंगे सिक्स से, क्योंकि टोटल सिक्स मंथ है, और फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो pre वाला पीरियड हो जाएगा, और टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा post वाले पीरियड में लिखेंगे। अब यहाँ पे टू ही मंथ क्यों ले रहे हैं post का, क्योंकि यहाँ पे मई तक ही इंक्लूड करना है। तो फरवरी तक तो फोर मंथ हो गया, अब बचा क्या, मार्च और हो गया ना हमारा, उसके बाद जो है हमारा मार्च और अप्रैल बचा, क्योंकि फर्स्ट मई है तो मार्च और अप्रैल दो मंथ हुआ। तो इंटरेस्ट टू वेंडर जो है ऐसे लिखना है। ये दोनों चीज़ें समझने वाली थी इसमें।
बाकी सब कुछ लिखने के बाद आपको करना क्या है, टोटल जो रेवेन्यू है उसको लेस करना है टोटल एक्सपेंसेस से, प्रॉफिट फाइंड आउट हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। और हाँ, एक चीज़ आप देखोगे ट्वेल्व नंबर में जो है ना आपका आंसर जो है वो मिस्टेक दिया है बुक में। इसका जो प्रायर टू Incorporation होगा वो forty three thousand seven hundred आएगा और post वाला जो है वो कितना आएगा आपका forty two thousand and five hundred, ठीक है। अब चलिए थर्टीन नंबर देख लेते हैं। X Y Z limited public company है जो कि इनकॉर्पोरेटेड हो रहा है फर्स्ट मार्च को और रिसिप्ट कर रहा है जो इसका सर्टिफिकेट है वो फर्स्ट अप्रैल को। अब क्या है कि ये बिजनेस जो है मोहन एंड कंपनी से फर्स्ट जनवरी को लिया था, परचेज कंसिडरेशन दिया हुआ है, इंटरेस्ट जो भी चीज़ है उस परचेज प्राइस पे वो कब तक पेड है वो सब गिवन है यहाँ पे, और सेल से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है, एक्सपेंसेस से रिलेटेड सब कुछ है। अब आपको क्या करना है, सॉल्यूशन बनाना है इसका, देखते हैं कैसे बनेगा ये। तो ये रहा हमारा question number thirteen. Pre and post period निकालोगे, उसका टाइम रेशियो निकालोगे, उसके बाद क्या करना है आपको स्टेटमेंट बनाना है सेल रेशियो निकालने के बाद। ये तो बहुत इजी चैप्टर है, सभी क्वेश्चन अगर आप देखो तो बिल्कुल सेम है, कहीं कहीं पे बस थोड़ा सा कुछ चेंज किया है, यानी कि इन्फॉर्मेशन एडिशनल दे दिया है क्वेश्चन में, नहीं तो बिल्कुल रूल वही है और सेम टू सेम क्वेश्चन है, बहुत ईजी है। नेक्स्ट, टोटल जो भी एक्सपेंसेस है उस चीज़ को लिखिए, उसके बाद आपको लेस करना है। और रही बात जो ये इंटरेस्ट ऑन वेंडर है तो इससे रिलेटेड गिवन है यहाँ पे, देखिए इसका डेट देखिए कितने तक का इंटरेस्ट ऑन वेंडर है, है ना। तो फर्स्ट जनवरी से थर्टी फर्स्ट मार्च तक क्या हो जाएगा, प्री वाला पीरियड हो गया। और इसमें क्या कह रहा है कि थर्टीन जून तक की बात की जा रही है ना इंटरेस्ट टू वेंडर पे, तो फर्स्ट अप्रैल से थर्टीन जून कितनी हो जाएगी, थ्री मंथ, यानी थ्री इस टू थ्री यानी वन इस टू वन। तो इंटरेस्ट ऑन वेंडर को आप इस रेशियो में बांटोगे। तो ओवरऑल आज के लिए इतना रहने देते हैं। That's all for today. Please like this video, also subscribe my channel. Thanks for watching the video.